दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ज़मीन की धारा 144 क्या है? कई लोगों ने प्रश्न किया कि ज़मीन की धारा 144 क्या है, ये किसके बारे में प्रावधान करती है। तो देखिए, ये जो धारा के बारे में बात करने जा रहा हूँ वो है UPRC उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता धारा 144। ठीक है, तो बात करूंगा कि धारा 144 क्या है, क्या प्रावधान करती है और धारा 144 और 229 बी में क्या डिफरेंस है, दोनों में क्या अंतर है, किन के बारे में प्रावधान करती हैं। इससे पहले मैं आपसे कहूँगा, यदि आपका कोई भी ज़मीन से संबंधित कोई भी प्रश्न है, कोई भी विवाद है, ज़मीन खरीदना चाहते हैं तो आप मुझे callme4 एप पे संपर्क कर सकते हैं। इस ऐप की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने दे रखी है। आते हैं अपने टॉपिक पर। इससे पहले वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आप लोग लाइक नहीं करते हुए मैं अपने चैनल पर बहुत ही अच्छी जानकारी देता रहता हूँ। चलिए बात करते हैं धारा 144 के बारे में। तो दोस्तों, ज़मीन की धारा जो 144 है, उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता धारा 144 जो है वो खातेदार द्वारा घोषणात्मक वाद, कोई व्यक्ति जो किसी जोत या उसके भाग पर चाहे अन्य रूप से या किसी अन्य व्यक्ति के साथ संयुक्त रूप से भूमिधर या आसामी होने का दावा करे, ऐसी भूमि पर उसके भाग में अपने अधिकार की घोषणा के लिए वाद ला सकता है। देखिए दोस्तों, कई बार क्या होता है कि मान लीजिए आप किसी ज़मीन पर पचास साल से या सत्तर साल से काबिज है। मान लीजिए आपके पिताजी ने ज़मीन उन्नीस सौ अड़सठ में खरीदी थी, आपने दाखिल खारिज नहीं करवा पाया, ठीक है, या किन्हीं कारणवश आपका दाखिल खारिज नहीं हुआ है और आप सत्तर अस्सी वर्षों से आप जो आप जो है उस पर काबिज हैं, तो धारा 144 के अकॉर्डिंग आप घोषणात्मक वाद ला सकते हैं, ठीक है। और जो घोषणात्मक वाद जो होता है उसमें पक्षकार सब होते हैं। पक्षकार कौन कौन होता है? राज्य पक्षकार बनाया जाता है, ग्राम पक्ष और जो ग्राम पंचायत जो होती है उसे पक्षकार बनाया जाता है, ठीक है। इसके बाद आपका दाखिल खारिज हो जाता है। देखिए, धारा 144 का सबसे जो महत्वपूर्ण उपयोग है वो है कि लंबे समय से दाखिल खारिज न होना या उसके कोई प्रमाण पत्र न मिलना, या मान लीजिए आपने उत्तराधिकार दाखिल खारिज करवाया ही नहीं, दो तीन पीढ़ी हो गई, तो ऐसी कंडीशन में आप धारा 144 के अकॉर्डिंग उद्घोषणात्मक बात कर सकते हैं और उन्हें जो है विपक्षी किन्हें बनाएंगे, राज्य सरकार और ग्राम पंचायत। यदि उन्हें कोई आपत्ति नहीं है, यदि वो ज़मीन सरकारी नहीं है और कोई आपत्ति नहीं दे रहा है, तो वो ज़मीन आपके नाम दाखिल खारिज कर दी जाती है, ठीक है। अब क्लियर हो गया कि धारा 144 क्या प्रावधान करती है। अब बात करते हैं कि धारा 144 और 229 में क्या संबंध है। तो देखिए, जो धारा 144 उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता 2006 में है, वही धारा इससे पहले लैंड रेवेन्यू एक्ट की धारा 229 बी थी, ठीक है। लैंड रेवेन्यू एक्ट की धारा 229 बी ये प्रावधान करती थी कि घोषणात्मक वाद का प्रावधान पहले लैंड रेवेन्यू एक्ट की धारा 229 बी करती थी। लैंड रेवेन्यू एक्ट खत्म कर दिया गया है, अब वही धारा का प्रावधान उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता की धारा 144 में वही प्रावधान कर दिया गया है। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर।